कल हमने इलेक्ट्रोकेमिकल सेल की थ्योरी काफ़ी लिख ली और फिर हम जिंक कॉपर कपल के बारे में हमने समझ भी लिया और इसको पॉइंट क्रमांक बड़ा तीन डाला था कैरेक्टरिस्टिक ऑफ डेनियल सेल, और उसमें रोमन नंबर वन में हमने वो फोटो बना के डिटेलिंग लिख ली है, है ना। इतना हो चुका है, कर चुके हैं अपन। हेलो,
Yes sir.
ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं। पॉइंट क्रमांक रोमन नंबर टू लिखते हैं। अच्छा नहीं, रोमन नंबर वन नहीं बच्चों, ये रोमन नंबर वन में ही ये बात ऐड कर दीजिए। एक सेकंड में एक आया है। रोमन नंबर वन में ही इस बात को ऐड कर दो बेटा, नेक्स्ट लाइन से ये बात बस लिख लीजिए। लिखेंगे इन अ डाइल्यूट सोल्यूशन, नहीं नहीं डाइल्यूट सोल्यूशन वाली बात की आवश्यकता नहीं है, लिख दो such a device is also called galvanic cell और, और वोल्टेइक सेल, यानी कि डेनियल सेल को ही हम इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है वो, कई बार उसे हम लोग गैल्वेनिक सेल, शायद ये आप इंग्लिश में लिख चुके हो, वोल्टेइक नाम शायद आपने अभी नहीं लिखा है कि लिख चुका है,
लिख लिया है सर।
ठीक है फिर से लिख लो, कोई बात नहीं।
सर लिख लिया।
Such a device is also called galvanic cell और वोल्टेइक सेल, लिखो तो हाँ बोलो।
Yes sir.
चलो आगे बढ़े। Next, characteristic of Daniell cell में हमने एक्चुअली रोमन नंबर वन में ही ऑलमोस्ट सब काम कर लिया है, थोड़ा सा इंग्लिश और करने की इच्छा रखता हूं मैं। रोमन नंबर टू लिखेंगे बच्चों, लिखेंगे Daniell cell converts chemical energy liberated during a redox reaction to electrical energy and has an electric potential equal to one point one volt. अगर मैं डेनियल सेल कह रहा हूं, इसका मतलब मैं जिंक कॉपर कपल की बात कर रहा हूं। हमेशा नहीं बेटा, जिंक कॉपर कपल के लिए वोल्टेज कितना आ रहा है, वन पॉइंट वन वोल्ट। कब आ रहा है, लिखेंगे when the concentration or activity of Zn plus two and Cu plus two ions is unity. Unity मतलब ब्रैकेट में लिख दीजिएगा मोलारिटी, हम कंसंट्रेशन की बात करते हैं तो हम लिखते हैं वन मोलर, मोलर मतलब मोल्स पर लीटर। सुनते भी रहो लिखते भी रहो भाई। मैंने कल ये बात की ही थी कि कभी भी किसी भी इलेक्ट्रोड को उसी के सोल्यूशन में डिप करेंगे तो या तो वो थोड़ा सा घुलेगा या थोड़ा सा चिपकेगा, और उसी के कारण एक कैपेसिटेंस जैसी, एक कैपेसिटर जैसी चीज़ डेवलप हो जाएगी और उसके कारण ही चार्ज स्टोर होगा उसमें और उसका कुछ पोटेंशियल होगा। अच्छा, वो पोटेंशियल कभी भी जब भी किसी भी, अ, ऐसे, अ, कंडीशन में इलेक्ट्रोड का with respect to its solution develop होता है तो वो पोटेंशियल बोला जाता है electrode potential with respect to its solution. अच्छा, अब with respect to its solution की बात है, मतलब सोल्यूशन का कंसंट्रेशन चेंज नहीं होना चाहिए पहली बात, और टेम्परेचर भी चेंज नहीं होना चाहिए क्योंकि वो इक्विलिब्रियम के कारण हो रहा है। तो एट that, वो जो कंसंट्रेशन स्टैंडर्ड जो हम लेते हैं उन आयंस का, वो वन मोलर होता है, है ना। और इतना हम जान चुके हैं कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को ही हम कहेंगे रिडक्शन पोटेंशियल। क्यों? सॉरी, रिडक्शन को ही कहेंगे इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। क्यों? क्योंकि कैथोड ही वो टर्मिनल है एक इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में जहाँ से करंट निकलता है, और जो कहाँ से करंट निकलता है उसको कहते हैं हायर पोटेंशियल। तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हायर पोटेंशियल में है तो कौन सा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को आप आ, मानोगे? हम रिडक्शन पोटेंशियल को। इसलिए आईयूपीएसी का कन्वेंशन कहता है आज से हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को रिडक्शन पोटेंशियल मानेंगे। हेलो,
यस सर।
जी सर।
ठीक है भैया, लिख लिया सबने ये?
सर एक मिनट।
रुक गया बेटा। और ये 1.1 वोल्ट वोल्टेज क्या सब सेलों की होगी बेटा? नहीं, जिंक और कॉपर के कपल की होगी। हेलो, वो भी हमेशा इतना पोटेंशियल देंगे क्या? नहीं। कब देंगे? जब कंसंट्रेशन ऑफ आयंस कितना हो, वन मोल पर लीटर या वन मोलर। हेलो,
यस सर,
जी सर।
ठीक है, हटा दूँ?
हो गया। Yes sir.
चलो बेटा नेक्स्ट। आ, उसी में लिखेंगे बेटा पॉइंट क्रमांक कैरेक्टरिस्टिक ऑफ डेनियल सेल को ही आगे बढ़ाएँगे और लिखेंगे पॉइंट क्रमांक रोमन नंबर थ्री। पॉइंट क्रमांक रोमन नंबर थ्री में लिखेंगे, लिखेंगे if an external potential is applied and increased slowly. बस इसको रोमन नंबर थ्री लिख के अंडरलाइन भी कर देना, क्योंकि ये फोटो से अच्छा मैं आपको एक फोटो बना के दिखाऊँगा। इतना लिखो, लिखो तो हाँ बोलो। रोमन नंबर थ्री की हेडिंग है ये, अंडरलाइन कर देना इसको, रख दो। हम ऐसे ही डेनियल सेल में अब एक एक्सटर्नल बैटरी भी लगा रहे हैं, एक एक्सटर्नल बैटरी लगा रहे हैं। ये आपको फोटो नहीं बनानी, केवल मैं दिखा आपको इसलिए रहा हूँ क्योंकि बेटा एक पैराटस होता है, शायद आपने फिजिक्स में देखा सुना होगा, रियोस्टैट। रियोस्टैट के ऐसा आप अब ऐसे एक गोला बना रहता है भाई, रियोस्टैट एक डिवाइस, उसमें ऐसा गोला, आप इसको लैब में भी देखोगे, उसको आगे पीछे करके आप एक्चुअली रेजिस्टेंस कंट्रोल कर पाते हो, जिससे आप जो पोटेंशियल लगाने वाले हो उसको आप चेंज कर सकते हो। तो हम धीरे धीरे पोटेंशियल बढ़ाएँगे एक्सटर्नल बैटरी लगा के, ऐसे रियोस्टैट की मदद से। आपको ये पूरी फोटो की आवश्यकता नहीं है। आ, सर आवश्यकता क्या है, हम लिखेंगे उसमें, आपने हेडिंग डाल दी रोमन नंबर थ्री में, उसमें लिखेंगे केस वन।
केस वन है when E external, यानी कि जो आप एक्सटर्नल बैटरी लगा रहे हो उसका पोटेंशियल आप डेनियल सेल की औकात से, डेनियल सेल की कितनी औकात है बेटा? 1.1 वोल्ट की। जब आप वो, हाँ, जब आप एक्सटर्नल बैटरी का पोटेंशियल 1.1 वोल्ट से कम रखोगे तो क्या होगा?
1.1.
आइए देखें, बोलूं?
Yes sir.
चलो
Yes.
आइए इसको फोटो में देखें। भाई हमने जो हमारा डेनियल सेल बनाया था आज उसको लास्ट बार फिर से देख लेते हैं। इस तरफ जिंक सल्फेट था यानी कि Z N plus two ions, इसमें जिंक रॉड डिप्ड थी। हेलो, दूसरी तरफ,
Yes, sir.
दूसरी तरफ कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन था यानी कि कॉपर आयंस, उसमें कॉपर की रॉड डिप्ड थी। अच्छा, इसको जब मैंने एक की के थ्रू, मैं कलर बदल देता हूँ, वापस ब्लैक में आते हैं, इसको जब मैं एक की के थ्रू जोड़ूँगा कि भाई बंद खुल कर सकूँ, और अब मैं फिलहाल एक एक्सटर्नल बैटरी भी लगा रहा हूँ। अच्छा पहले मैं इसको बना देता हूँ, ये मैंने कनेक्ट कर दिया। अच्छा करंट बहेगा नहीं बहेगा, क्यों? क्योंकि मुझे एक चीज़ और लगानी पड़ेगी। क्या लगाना पड़ेगा मुझे?
Salt bridge.
Salt bridge.
Salt bridge. Salt bridge में मैं क्या करता हूँ, मॉल्टन इलेक्ट्रोलाइट को भर देता हूँ ताकि कनेक्शन पूरा हो सके। ठीक है, इतना मुझे आ, सब कुछ याद है, ध्यान है। जैसे मैं की क्लोज करूँगा करंट बहने लगेगा। करंट कैसे बहेगा बेटा, याद करके बताओ, कहाँ से कहाँ तक बोलो।
कॉपर से जिंक।
हाँ, ये डायरेक्शन है करंट की। हेलो हेलो, अच्छा अगर करंट की डायरेक्शन ये है और मैं एक्सटर्नल बैटरी इसका अपोज करने के लिए लगा रहा हूं, तो एक्सटर्नल बैटरी मैं कैसे लगाऊंगा बच्चों?
Yes, sir.
बड़ा डंडा इधर, छोटा डंडा इधर, ऐसा ही है। हेलो हेलो, बोलना पड़ेगा, अरे बोलो। तो ये मेरा
सर इसके अपोजिट क्यों लगा रहे हैं?
बता रहा हूं बेटा, मैं एक्चुअली इस जो डेनियल सेल बनाया मैंने, उस डेनियल सेल के साथ मैं थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करना चाह रहा हूं, इसलिए हम एक्सटर्नल बैटरी लगा रहे हैं। हम उसकी ताकत को मेजर करना चाह रहे हैं, देख, देखना चाह रहे हैं इससे आ, होगा क्या, है ना। तो अगर मैंने एक्सटर्नल बैटरी लगाई तो एक्सटर्नल बैटरी करंट किस तरफ बहाएगी, इस तरफ। हेलो हेलो,
Yes sir.
Hello
Sir हम इसके टर्मिनल्स इसके डायरेक्शन में क्यों नहीं लगा रहे हैं?
बेटा, क्योंकि हमको देखना है कि हम इस सेल को काम करने से जब रोकने का प्रयास करेंगे तो केमिकली क्या फर्क पड़ेगा।
Okay sir.
और इसके पीछे पर्पस ये है कि शायद आप जो वैसे फोटो बनाते भी रहो और सुनते भी रहो, शायद जो आप का, ये इसके पीछे का पर्पस बता दे रहा हूं मैं, इसके पीछे का पर्पस ये है कि बैटरी अगर डिस्चार्ज होके आपको करंट दे रही है तो आप तो खुश हो, लेकिन, अ, अगर वो पूरी की पूरी डिस्चार्ज हो जाएगी तो करंट देना बंद कर देगी। तो शायद आज के ज़माने में हम रिचार्जेबल बैटरी पे ज़्यादा, अ, फोकस्ड हैं, क्योंकि जो एक बार, अ, डिस्चार्ज होके ख़त्म हो गई उसको फेंकना पड़ेगा, तो it will be creating वो वाला कौन सा, अ, अरे कौन सा पोल्यूशन, इलेक्ट्रॉनिक पोल्यूशन, अरे होता है ना बैटरी वैटरी सब, अ, प्रदूषण फैलाते हैं लोग। तो हम चाहते हैं कि भाई इतना वेस्टेज ना हो, तो आ, हम आज नहीं, मतलब आज नहीं, बहुत पहले ज़माने में लोगों ने रिचार्जेबल बैटरी की परिकल्पना करी ही होगी, तब ना आज, अ, रिचार्जेबल बैटरी मैक्सिमम आपको दिखती है। अरे आपकी फ़ोन ही की बैटरी देख लो, डिस्चार्ज होती है तो मोबाइल लगाते हो दोबारा, अ, ब-, उसको चार्जिंग में लगाते हो चार्ज हो जाती है ना। तो ये परिकल्पना हम इसी के थ्रू कर पाएंगे।
Yes sir.
इसकी शुरुआत इस, इस एक्सपेरिमेंट से हुई थी जो मैं आपको यहाँ कैरेक्टरिस्टिक में बता रहा हूँ। हेलो,
Yes.
चलो ये फोटो बना ली सबने? अरे बोलो भाई,
Yes sir, बना ले।
चलो आगे बढ़ जाऊं, कोई रोक नहीं रहा है, आगे बढ़ रहा हूं मैं,
Yes sir.
आगे बढ़ रहा हूं। अब बच्चों अगर ऐसा होगा तो आपके पास अब फोटो बनी हुई है इसलिए मैं आगे बढ़ जा रहा हूं। अगर ऐसा होगा तो हम क्या करेंगे, इफ जो एक्सटर्नल बैटरी की ताकत है वो वन पॉइंट वोल्ट से हम कम ही रखते हैं, तो हम ऑब्जर्व क्या करेंगे आप खुद ही बता सकते हैं। अरे सर अभी भी करंट तो उसी डायरेक्शन में बहेगा क्योंकि इसकी, अच्छा आवाज़ कट रही है, रुक जाओ, सब बच्चों का आवाज़ कट रहा है बेटा।
आपकी बात कट रही है।
तो अब अगर एक्सटर्नल बैटरी का पोटेंशियल यानी कि उसकी करंट बहाने की औकात हम वन पॉइंट वोल्ट से कम ही रखेंगे तो डैनियल सेल को एज सच कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसका अर्थ क्या है? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसका अर्थ है अभी भी करंट वहीं से वहीं बहेगा, मतलब करंट will flow from, लिख सकते हैं आप लोग, करंट will still flow कहां से कहां तक?
ऊपर कैथोड से एनोड।
हाँ हाँ, copper to zinc, cathode anode मत करो बेटा। अभी भी करंट कहाँ से कहाँ बहेगा? कॉपर से जिंक तक। हेलो हेलो, अभी भी आप क्या ऑब्जर्व करोगे?
यस सर।
स्टिल, लिखते जाओ, लिखते रहो, स्टिल जिंक डिसॉल्व्स, अभी भी जिंक घुलता रहेगा। कहाँ पे? एट एनोड। अब बोल दो क्योंकि वहाँ ऑक्सीडेशन हो रहा है। And copper deposits at cathode, क्योंकि अभी भी कैथोड एनोड सेम ही है, जिंक एनोड है
Sir प्रोसेस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा उसके रेट पे?
फिलहाल तो नहीं। हाँ बेटा, उस पर भाई गर्माहट आएगी, जो करंट बह रहा होगा उसको ऑपोजिशन मिलेगा तो तारें गर्म होंगी, ये सब होगा। जो फिजिक्स फिजिकली आप सोच पा रहे हो करंट इलेक्ट्रिसिटी के अकॉर्डिंग वो होगा। पर हमारी ये जो बैटरी है, हमारी जो केमिस्ट्री है, वो केमिस्ट्री चेंज नहीं होगी। यानी कि अभी भी भले कठिनाई से गर्माहट करके करंट ऑपोजिट डायरेक्शन में बह रहे हैं तो एफिशिएंसी जीरो रख के, एफिशिएंसी बहुत कम होके भाई मैक्सिमम चीज़ तार गर्म करेगी। हेलो, लेकिन हाँ केमिकल प्रोसेस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्या केमिकल प्रोसेस? जिंक अभी भी ऑक्सीडाइज ही करेगा भले देर से, कॉपर अभी भी रिड्यूस ही करेगा भले देर से। हेलो,
यस सर।
जी सर।
ठीक है, हटा दूँ?
हाँ सर।
चलो
सर एक मिनट।
हाँ बेटा रुक गया। एक्चुअली जब हम वो आपके घरों में इन्वर्टर में बैटरी लगी रहती है ना, लेड एसिड बैटरी, वो आपको तभी समझ में आएगी जब मैं आपको ये शुरू में केस लिखवा दूँगा। हालाँकि अगर मैं बोर्ड के हिसाब से सच्चाई बताऊँ तो, तो लेड एसिड बैटरी के लिए केवल रिएक्शन पूछा जाता है, ये सब आपको ना भी पता हो तो चल जाएगा, लेकिन बेटा काम पूरा करूँगा मैं। मतलब इसको बहुत आसानी से पढ़ाने का तरीका है अगर आधी चीज़ एनसीईआरटी की छुपा ली जाए।
यस सर हो गया।
चलो आगे बढ़े। केस टू, केस टू लिखेंगे बच्चों, केस टू।
जी
और केस टू में हम करेंगे when E external is equal to 1.1 volt. लिख लिया?
हाँ सर।
चलो, जब भैया ई एक्सटर्नल को आप एकदम बैटरी की ताकत के बराबर कर दोगे तो इस स्थिति में, भले आप फोटो दोबारा मत बनाओ बच्चों, यहाँ से मैं आपको बस समझा दे रहा हूँ भाई, ये करंट यहाँ से आ रहा है, लाल वाला और हरा वाला ऑपोजिट जा रहा है, दोनों की ताकत सेम होगी तो दोनों भिड़ भिड़ा जाएँगे, अल्टीमेटली, अल्टीमेटली
No current will flow.
कुछ नहीं होगा।
कुछ नहीं होगा, बिल्कुल सही। तो ये दोबारा फोटो बनाने की जरूरत नहीं है, आप इंग्लिश में आ जाइए, इंग्लिश में आ जाएँगे, इंग्लिश में आ जाएँगे। नाउ उसी के नीचे लिख लेंगे, now no flow of electrons या current takes place. Hello hello,
ji sir.
Yes sir.
Hence कोई केमिकल चेंज होगा क्या?
नहीं सर।
छापो
No, sir.
No sir.
छापो छापो। छापने का तत्काल प्रभाव से लिख दीजिए केस थ्री। और बहुत सुंदर बात करने वाले अपन केस थ्री में, जेई के लिए बहुत सुंदर, थ्योरी में एडवांस पता है, थ्योरेटिकल सवाल आते हैं एबीसीडी, उसमें कहानी लिखी रहती है, नहीं होते बच्चों से, क्यों कहानी लिखी रहती है।
Okay sir.
Case three, case three क्या होगा भैया?
When E external is greater than 1.1 volt.
हाँ भैया, रियोस्टैट से पोटेंशियल बढ़ाते बढ़ाते बैटरी की औकात से ज्यादा कर दिया। हेलो,
हाँ सर।
Yes.
Yes sir.
बस ये कर दोगे तो क्या होगा सर? अगर आप ये कर दोगे कि एक्सटर्नल बैटरी या 1.1 वोल्ट से ज़्यादा करंट बहाएगी, तो अब किसकी चलेगी? ये चाहेगा ऐसे जाए, पर अब बैटरी की चलेगी, तो बैटरी क्या कहेगी? कहेगी भैया अब मैं गवर्निंग फैक्टर हूँ, तो बैटरी कहेगी करंट मेरे हिसाब से फ्लो करेगा, मतलब करंट कहाँ से कहाँ फ्लो करेगा।
उल्टे डायरेक्शन।
Zinc to copper.
Copper.
अब ये फोटो फिर से दोबारा बनाओ। अब मुझे बताओ, फोटो बनाते भी रहो और मेरी बात सुनते भी रहो। अब मुझे बताओ कि अगर करंट यहाँ से यहाँ फ्लो कर रहा है तो करंट यहाँ से यहाँ फ्लो करने के लिए इलेक्ट्रॉन्स कैसे निकलेंगे बेटा? इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से स्टार्ट होंगे in this case? Sir current का अगर डायरेक्शन ये है तो इलेक्ट्रॉन तो यहाँ से फ्लो करेगा। हेलो
Yes, sir.
Sir, अगर इलेक्ट्रॉन यहाँ से फ्लो करेगा मतलब कॉपर चाहे या ना चाहे, जैसे चाह रहा था तो स्पॉन्टेनियस चेंज था, अब तू ना चाह, मैं ताकत लगा रहा हूँ ना, करना पड़ेगा तेरे को, होना पड़ेगा तेरे को। मतलब अब कॉपर को होना पड़ेगा ऑक्सीडाइज, मतलब ये बन जाएगा एनोड। हेलो, जबरदस्ती।
Yes, sir.
अब जिंक चाहे या ना चाहे, जबरदस्ती इसको इलेक्ट्रॉन गेन करना पड़ेगा, इसलिए यहाँ होगा रिडक्शन और ये बन जाएगा कैथोड। हेलो,
Yes sir.
क्योंकि करंट जिंक वाली तरफ से निकल रहा है इसलिए now it is at higher potential, इसलिए मैं इसको पॉजिटिव टर्मिनल बोलूँगा because it is at higher potential and it is at lower potential. Hello,
हाँ सर।
तो इंग्लिश में बोला जाता है, अगर एक्सटर्नल बैटरी लगा दो तो कैथोड एनोड पलटी हो जाते हैं। हाँ हो जाते हैं। क्यों? अरे तुम्हारी चाहत कोई पूछे नहीं रहा, ऐसी तैसी करना पड़ेगा। हेलो,
Yes sir.
English लिखाऊं? इतना सबका हो गया,
एक मिनट सर।
रुक गया भैया, आगे बढ़ जाऊँ?
Yes sir.
चलो भैया, तो मेरे भाई कैरेक्टरिस्टिक ऑफ डेनियल सेल में कितने पॉइंट लिख लिया आप लोगों ने? रोमन नंबर कितने हो गए भाई?
तीन।
हैं? तीन। अभी खत्म नहीं हुआ है।
तीन।
रोमन नंबर चार लिखेंगे भैया। तो जब दोनों डब्बों में concentration of ions one molar हुआ, वन मोल पर लीटर हुआ, तब उस इलेक्ट्रो, मेरी आवाज नहीं आ रही किस भैया सबको?
Sir आपकी आवाज नहीं आ रही है।
हेलो
आ रही है सर।
सर आ रही है।
सर आपकी आवाज नहीं आ रही।
ना, खुशबू बेटा रिजॉइन कर ले। अच्छा एक काम करो, रुको, है अगर कंसंट्रेशन यूनिटी होगा तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को आज से हम स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कहेंगे। उसी रोमन नंबर फोर में पैराग्राफ चेंज करके फिर लिखेंगे, लिखेंगे according to the IUPAC convention they are now called as standard reduction potential, that is at standard conditions 1 atm 298 Kelvin and 1.0 molar. अभी आपने लिख तो लिया है, आपको समझ में नहीं आया होगा, मैं बता देता हूं। इंग्लिश हिंदी में मैं आपको कह ही चुका था कि क्योंकि the potential from which the electrode from which current is coming out physically needs to be, uh, stated as potential of higher terminal. Hindi बोल रहा हूं, वो डंडा, वो इलेक्ट्रोड जिससे करंट निकल रहा है, फिजिक्स के आधार पे वो हायर पोटेंशियल पे कहलाना चाहिए, ठीक है। उसको हमने पॉजिटिव तो लिख ही दिया, ठीक है। जहां पे भी पॉजिटिव लिखेंगे एक्चुअली वहां केमिकली क्या हो रहा है, रिडक्शन। इसीलिए जो मैं आपको बोला ही था, रिडक्शन पोटेंशियल को हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मानेंगे, आईयूपीएसी ने कन्वेंशन बना दिया। इसी को मैंने इंग्लिश में लिखाया है कि आईयूपीएसी के हिसाब से रिडक्शन पोटेंशियल ही इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा। और तो और स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल या स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वो तब कहलाएगा, मतलब रिडक्शन पोटेंशियल के आगे स्टैंडर्ड और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के आगे स्टैंडर्ड कब लगता है? आईयूपीएसी ने कहा भैया केवल वन मोलर कंसंट्रेशन पे हम ना लगाएँगे, क्योंकि आईयूपीएसी मतलब केमिस्ट्री का डिपार्टमेंट, केमिस्ट्री का डिपार्टमेंट कहा भैया वो इक्विलिब्रियम वाली बात है ना, कंसंट्रेशन और प्रेशर भी फिक्स करो वरना के इक्विलिब्रियम कांस्टेंट चेंज हो जाएगा। तो उसने कहा ये काम हम लोग आज से करेंगे वन एटीएम प्रेशर पे, और कंसंट्रेशन जहाँ भी बना होगा उस सोल्यूशन का टेम्परेचर होना चाहिए टू नाइन्टी एट कैल्विन, मतलब लगभग रूम टेम्परेचर, और कंसंट्रेशन उसका वन मोलर होना चाहिए। तो स्टैंडर्ड कंडीशन आज से क्या हो गई, आयंस का कंसंट्रेशन वन मोलर होना चाहिए, जब वो आप डब्बे लो तो उन डब्बों का कंसंट्रेशन टू, अ, टेम्परेचर टू नाइन्टी एट कैल्विन होना चाहिए, और वो डब्बे कहाँ पड़े होने चाहिए, किसी प्रेशर में नहीं, भगवान के तले, मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर में। हेलो वन एटीएम, हेलो,
Yes sir.
क्योंकि टेम्परेचर प्रेशर बदलते हो ना तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का केपी केसी चेंज हो जाता है, तो केपी केसी चेंज हो जाएगा तो इक्विलिब्रियम बदल जाएगा, इक्विलिब्रियम बदलेगा तो, तो भाई तब तब थोड़ी, अ, जो, अ, ह-, हर अलग-अलग, अ, कंसंट्रेशन पे, टेम्परेचर पे, प्रेशर पे पोटेंशियल की वैल्यू बदल जाएगी ना, क्योंकि इलेक्ट्रोड का जब भी लेन देन होता है अपने सोल्यूशन के साथ, तो सोल्यूशन के लेन देन होने के बाद एक कैपेसिटर डेवलप होता है बाहर, कैपेसिटेंस डेवलप होता है बाहर। हेलो, अगर लेन देन ही कुछ कम या ज्यादा हो गया तो ये प्लस माइनस का सेपरेशन चेंज हो जाएगा, मतलब इसका पोटेंशियल चेंज हो जाएगा। हेलो हेलो,
Yes sir.
तो जो वन पॉइंट वन वोल्ट हमने कॉपर और, अ, जिंक कपल के लिए लिखा था वो एक्चुअली स्टैंडर्ड स्थिति में वन पॉइंट वन वोल्ट आता है, हमेशा नहीं। हेलो,
Ji sir.
Yes sir.
ठीक है भैया, हटा दूँ, हो गया सबका।
Yes sir.
Next Roman number क्या आएगा मेरे भाई? अभी भी कैरेक्टरिस्टिक खत्म नहीं। रोमन नंबर क्या आएगा?
Five.
Roman number five. Roman number five लिखेंगे बच्चों। आ, the cell potential is the difference between the reduction electrode potential of cathode and anode. Reduction slash electrode potential कर दो, क्योंकि रिडक्शन ही इलेक्ट्रोड कहलाता है। तो फिर से पढ़ दे रहा हूँ मैं। द सेल पोटेंशियल, अब पूरी जो कपल का जो पोटेंशियल होगा उसे कहेंगे अब तो सेल बन गई, सेल पोटेंशियल। तो वही इंग्लिश लिखा रहा हूँ कि the cell potential is the difference between the reduction या slash electrode potential of cathode and anode, full stop. उसी में लिखेंगे it is also called cell electromotive force, जिसे हम ईएमएफ ऑफ the cell कहते हैं। आज से हम ईएमएफ का नाम ही इस्तेमाल करेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट लाइन से लिखेंगे उसी पॉइंट में, therefore standard cell potential for zinc copper Daniell cell is given as follows. लिखो तो हाँ बोलो। D A N I E double L होता है ना Daniell, Daniell, Daniell cell is given as follows. अब सर अगर आप इलेक्ट्रोड पोटेंशियल स्टैंडर्ड स्थिति का लोगे तो उनका डिफरेंस जो आएगा वो भी स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल कहलाएगा। हेलो, हाँ मतलब स्टैंडर्ड शब्द लगा दिया, अर्थ टेम्परेचर 298 रखना पड़ेगा मास्टर, प्रेशर 1 एटीएम रखना पड़ेगा, और आयंस, दोनों डब्बों के आयंस का कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन, हाँ, तो उस स्थिति में जो पोटेंशियल आएगा उसे स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल कहेंगे। अब उसका रिप्रेजेंटेशन सीख लो, इसलिए एज फॉलोज लिखा है मैंने। हालाँकि बेसिक केवीएल से आ जाएगा ये, हाँ ये केवीएल से फॉर्मूला भी आ जाएगा, पर हो गया, इतनी पंचायत में ना करूँ, थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो जाएगी बात, मैं सीधा लिख रहा हूँ। तो ई नॉट सेल, ये ऊपर नॉट लगाया बेटा मैंने, बहुत बड़ा कर दिया वैसे मैंने नॉट, ये थीटा, इसको पढ़ते कैसे हैं? E naught cell, what does not sign represents बच्चों? स्टैंडर्ड स्थिति। Hello, what does not sign represents? Hello,
Standard.
अच्छा तो बेटा अगर दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है तो, अ, हमेशा हम डिफरेंस निकालने के लिए क्या करते हैं, बड़ा माइनस छोटा कि छोटा माइनस बड़ा?
बड़ा बड़ा माइनस छोटा।
अच्छा, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल किसका ज्यादा होगा? इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मन में रखना आपसे, रिडक्शन पोटेंशियल है ना, रिडक्शन पोटेंशियल किसका ज्यादा होगा? जिसकी रिड्यूस होने की औकात है। किसकी रिड्यूस होने की औकात है? जो कैथोड बनाया है। हेलो,
Yes sir.
तो आपको ई नॉट कैथोड करना है माइनस ई नॉट एनोड करना है। इंग्लिश में क्या कहोगे? इंग्लिश में कहोगे standard cell potential is equal to, is equal to क्या बच्चों? स्टैंडर्ड electrode
Standard cathode potential.
Potential केखर of cathode minus
Anode.
Anode. क्या मतलब ई नॉट एनोड को क्या इंग्लिश बोलोगे? What is this?
Standard electrode potential.
Standard. Yes, sir.
Standard electrode potential of cathode E naught cathode, standard electrode potential of anode E naught anode. Hello,
Yes, sir.
लिखो तो हाँ बोलो भैया। ई नॉट सेल, ए मेरे भाई फिलहाल एनोड कौन है, फिलहाल कैथोड कौन है? कॉपर। क्या है, कौन है? अरे बोलो।
कॉपर।
कॉपर। कॉपर का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मतलब उसका कौन सा कैथोड, अगर कॉपर है तो कॉपर का, अ, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मतलब उसका कौन सा पोटेंशियल, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की रिडक्शन पोटेंशियल?
रिडक्शन।
मतलब आप उसकी कौन सी औकात लिखोगे? आप लिखोगे E naught C U plus two से सी यू होने की औकात, यही लिखोगे ना, ये रिप्रेजेंट करने का तरीका है। E naught C U plus two से सी यू, ये सबस्क्रिप्ट में रखना। तो ये क्या कहलाएगा? This is standard electrode potential of, this is standard electrode potential of
Copper.
Minus E naught. अब क्या पुट करना है आपको वहाँ पे? स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल किसका? जिंक भले हो ऑक्सीडाइज रहा है कॉपर के आगे, लेकिन हमको उसका कौन सी औकात पुट करनी है? ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की रिडक्शन पोटेंशियल? अरे हमको इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पुट करना है ना।
रिडक्शन।
हाँ, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है? Reduction potential. भले जिंक तू Oxidise कर रहा हो, तू हार गया ना कॉपर से, इसलिए तू कर, तेरी इच्छा थोड़ी पूछ रहे हैं, तू हार गया तो तू करना पड़ेगा।
Potential.
हेलो, ये तो जंगल थ्योरी है भैया, वही जिएगा वो जो जीतेगा, जो मारेगा। हेलो, डार्विन्स थ्योरी। तो हाँ, तो जिंक का भी पुट क्या करेंगे?
Yes sir.
Electrode potential. Electrode potential मतलब जिंक से जेड एन प्लस टू
Reduction.
क्या पुट करेंगे?
Plus two से जीरो।
हाँ, प्लस टू से जीरो पुट करेंगे, जीरो से प्लस टू नहीं। भले तू ऑक्सीडाइज हो रहा है, लेकिन तेरा तो हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पुट करेंगे ना। ये हो गई बच्चों मेरी बात। अच्छा नहीं, अभी इसको डब्बा नहीं बनाते हैं, अब एक काम करते हैं, वैल्यू भी लिख लेते हैं। स्टैंडर्ड स्थिति है सर, मतलब ये तो फिक्स रहेगी। हाँ बेटा, तो वैल्यू भी बता दो सर, लगे हाथ बता देता हूँ बेटा, रटना नहीं है वो, और करके लिखते हैं। चलो लिखूं,
Yes sir.
चलो एक काम करो, इसको डब्बे में बंद कर ही दो और इसी के नीचे इसको डब्बे में बंद कर दो, ये फॉर्मूला हो गया आपका, है ना। इसी के नीचे एक एग्जाम्पल करके लिखो। अभी इसको, ये मेरा, अ, कैरेक्टरिस्टिक खत्म नहीं हुए हैं, पर एक एग्जाम्पल इसी के लिए लिखो। अ, लिखो गिवन, मैं आपको कुछ समझाते हुए ये बात कराता हूँ, मैं आपको कुछ डेटा दे रहा हूँ, मैं आपको दे रहा हूँ गिवन, अ, ई नॉट का वैल्यू दे रहा हूँ मैं आपको जेड एन से जेड एन प्लस टू का। मतलब मैंने ये नहीं कहा मैंने आपको इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दिया है, मैं आपको सीधा ड-, ड-, सिंबल के थ्रू बोल दे रहा हूँ डेटा। तो गिवन क्या है आपको, ई not zinc से जेड एन प्लस टू होने की मैं आपको वैल्यू दे रहा हूँ। जिंक से जेड एन प्लस टू होने की वैल्यू, not मतलब स्टैंडर्ड स्थिति में ही है, ये मैं डेटा शीट से आपको एग्जैक्ट दे रहा हूँ। एनसीईआरटी की डेटा शीट कहाँ है मेरे भाई, ये रही। जिंक से जेड एन प्लस टू होने की औकात है बच्चों zero point seven six volt and E naught copper plus two से कॉपर होने की औकात दे रहा हूँ मैं आपको। मैं कुछ नहीं इंग्लिश में कह रहा, मैं इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल नहीं कह रहा, मैं सीधा डेटा दे रहा हूँ आपको, अ, रिप्रेजेंट करके। अब आपको उसमें अपना कॉमन सेंस लगाना है, है ना। E naught copper plus two से कॉपर की वैल्यू मैं आपको दे रहा हूँ 0.34 वोल्ट। और फिर सवाल मैं आपसे कह रहा हूँ calculate cell potential.
One point one volt.
हाँ वो तो मैं रटाया हुआ हूँ, रुक जाओ निकाल के भी देख लें। अच्छा ठीक है, लिख लिया सबने,
हाँ सर।
आगे बढ़ सकता हूँ।
Yes sir.
अब बेटा हम सेल क्यों बनाएँगे? ताकि सेल बेच पाए, सेल काम करे, सेल स्पॉन्टेनियसली करंट बनाए, इसीलिए करेंगे, बनाएँगे सेल। हेलो हेलो, तो कभी भी बच्चों आपको सवाल ये बोर्ड में आते हैं ऐसे क्वेश्चन, आपको ई नॉट क्या करके वो वैल्यू दे देते हैं, बताते हैं, पूछते हैं सेल पोटेंशियल बताओ, वो फिक्स, वो आपको बताते नहीं किसको कैथोड और किसको एनोड मानना है। तो हम क्या करेंगे, हमें पता है हम तो भैया पहले इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालेंगे, जिसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ज़्यादा होगा उसको कैथोड बना देंगे और जिसका कम होगा उसको एनोड बना देंगे। तो फिलहाल आप खुद अब, अब इसमें आपको रटने की जरूरत नहीं है, अब तो वैल्यू दी है तो आप चेक कर सकते हो। कॉपर प्लस टू से जीरो जा रहा है, मतलब ये रिडक्शन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है ना, ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ही दिया है ना,
Yes sir.
तो इसका कॉपर का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या हो गया? 0.34 वोल्ट। हेलो,
Yes sir.
ठीक है, ठीक है।
Yes sir.
तो लेकिन जिंक का सर 0 से प्लस टू ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिया है, मुझे क्या चाहिए?
Reduction.
E naught Z N plus two से जेड एन चाहिए, तो नहीं निकाल पाओगे? बिल्कुल निकाल लेंगे।
Minus zero point seven six.
exactly बेटा, अगर जिंक से जेड एन प्लस टू इससे हो रहा है तो उल्टा काम हो जाएगा minus zero point seven six volt. Hello
Yes sir.
Hello,
हाँ Sir.
Yes sir.
अच्छा अब खुद बताओ, अ, दोनों का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हो गया कॉपर जिंक का? हाँ सर हो गया। अब बताओ 0.34 बड़ा है कि माइनस 0.76 बड़ा? ऑब्वियस ये नंबर लाइन में देखना है, यहाँ पे नेगेटिव साइन का मतलब है ये मैथमेटिकल नंबर लाइन में, तो माइनस 0.76 बड़ा कि प्लस 0.34 बड़ा?
Plus zero point three four.
Obviously. तो देयरफॉर अब आप शायद समझ सकते हो E naught cell will be equal to, हमको पता चल गया सर कैथोड बनेगा कॉपर, तो कॉपर प्लस टू से कॉपर माइनस एनोड बनेगा, भले एनोड बना है लेकिन पुट उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ही करेंगे, यानी कि जेड एन प्लस टू से जेड एन। हेलो, यही सिखाया था ना? अरे बोल दो यार।
हाँ
कॉपर का वैल्यू बताई हमें 0.34 माइनस जिंक प्लस टू से जिंक का वैल्यू बताओ भैया minus zero point seven six master नरे जोड़ दे, माइनस माइनस मास्टर प्लस, तो जोड़ दिया। आंसर बताओ भैया।
वन पॉइंट वन।
अरे सिग्निफिकेंट फिगर्स में बोलो ना, जब हमने दो प्लेस ऑफ वैल्यू बोली तो 1.10 बोलो। बोलो भाई, वो जो 1.1 मैंने लिखाया था वो मैंने आपको बता भी दिया कैसे आता है, वो स्टैंडर्ड स्थिति में आता है, हमेशा नहीं आता। हेलो बोर आ गए। तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल अगर हम एक्सपेरिमेंटली निकाल लेते हैं सर, तो, अ, फिर भी ये तो बताओ, ये जैसे ये सबके इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकाल के हमने ऐसे लिस्ट बनाई हुई है, तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल सर हम निकालेंगे कैसे भाई? एक तरफ रखेंगे हम एक इलेक्ट्रो, एक डंडा, दूसरी तरफ रखेंगे दूसरा डंडा, इसके सोल्यूशन में इसके सोल्यूशन में ज्वाइन करेंगे, सॉल्ट ब्रिज लगाएँगे, मान लो बीच में वोल्ट मीटर लगा दिया, तो ये वोल्ट मीटर पढ़ के बता देगा आपको पोटेंशियल। हेलो हेलो,
Yes.
ये सेल पोटेंशियल बता देगा ना। हेलो,
Yes sir.
पैसे वाले हो तो डिजिटल खरीद लेना, तो एकदम एग्जैक्ट बता देगा, और वो कांटा वाला तो सस्ता आता है, तो बढ़िया सर ये डेटा शीट बन जाएगी। लेकिन बेटा ये अगर पोटेंशियल तुम बताओगे तो ये पोटेंशियल तो कायदे से सेल पोटेंशियल होगा
Yes sir.
Sir, तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैसे आएगा? सेल पोटेंशियल तो एक्चुअली मान लेता हूं ये इलेक्ट्रोड है ए, ये इलेक्ट्रोड है बी, तो सेल पोटेंशियल तो होता है sir E naught B minus E naught A. Hello, तो ये वैल्यू कहां से आई होगी? अच्छा, ये वैल्यू आई एक्सपेरिमेंटली ही है, पर बेटा इसमें हमने ना एक, एक रेफरेंस माना है। हमने एक तरफ रेफरेंस मान लिया हाइड्रोजन को, किसको?
Hydrogen.
Hydrogen.
और उसको हमने कन्वेंशनली कह दिया कि हाइड्रोजन का पोटेंशियल आज से हम मानेंगे जीरो वोल्ट। क्या मानेंगे?
Zero volt.
तो हाइड्रोजन किसी के आगे ऑक्सीडाइज करेगा और किसी के आगे रिड्यूस करेगा, तो हाइड्रोजन कभी एनोड बनेगा कभी कैथोड बनेगा, जो बने इसमें कोई एक चीज हो जाएगी जीरो, तो दूसरा जो सेल जो पोटें-, वो जो वोल्ट मीटर रीड करेगा वही आ जाएगा उस इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल। हेलो, अरे कोई एक चीज जीरो कर दो, हेलो।
Yes sir.
इसीलिए बेटा हाइड्रोजन के इलेक्ट्रोड को कहते हैं रेफरेंस इलेक्ट्रोड। क्या कहते हैं?
Reference electrode.
और इसी बारे में अब हमें अगली रोमन नंबर में जानकारी लेनी है। तो रोमन नंबर क्या होगा भैया मेरे, अ, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, ये जो, जो अपन लिखे हो।
Six.
अच्छा भैया, तो रोमन नंबर सिक्स लिखा भैया सब लोग, रोमन नंबर सिक्स लिखा भैया सब लोग, रोमन नंबर सिक्स लिखा भैया सब लोग। रोमन नंबर सिक्स की हेडिंग डालेंगे भाई साहब, standard hydrogen electrode S H E. ठीक है, शुरू करें भैया।
Yes sir.
चलो भैया अंडरलाइन कर देंगे और मस्त इंग्लिश लिखेंगे, इंग्लिश लिखेंगे। अ, खैर ये सब तो मैं बोल ही चुका हूं, तो चलो पहले इंग्लिश ये लिखो, आपको जो पहले ये लिखो इंग्लिश बेटा लिखेंगे। The standard hydrogen electrode consists of a platinum electrode coated with platinum black, full stop. The electrode is dipped in an acidic solution and pure hydrogen gas is bubbled through it, full stop. The concentration of both the reduced and oxidized forms of hydrogen is maintained at unity.
and the pressure of hydrogen gas is 1 bar. Full stop. इतना पहले इंग्लिश लिखो, लिखते रहो और चलो सुनते भी रहो। देखो एक्चुअली कि रुक जाऊँ अभी, पहले लिख रहे हो कि बोलता जाऊँ, हो जाएगा मल्टीटास्क।
सर रुक जाइए।
रुक गया भैया।
सर बीच में आपकी आवाज नहीं आ रही थी।
अच्छा, सबको कट रही है बेटा?
सर आ रही थी।
No sir.
आ रही नहीं कट रही तो खुशबू बेटा रिज्वाइन कर लो और सुनने के लिए आप रिकॉर्डिंग रेफरेंस ले सकते हो। हालाँकि मैं फिर से कह दे रहा हूँ, पर अगर नहीं आ रही है अभी भी तो रिज्वाइन कर लो। देखो कभी भी किसी नॉन मेटल का इलेक्ट्रोड पता है कैसे बनेगा, इसके लिए कॉमन सेंस पहले आपको मैं दे रहा हूँ। किसी भी मेटल में कभी कोई गैस पास कर दो ना बेटा, तो गैस के पास टेंडेंसी होती है मेटल में एडजॉर्ब हो जाने की। एडजॉर्ब मतलब सरफेस में चिपकना। अब वो गैस अगर बेटा सरफेस में चिपक गई ना, तो अब कायदे से ये सरफेस तो उस नॉन उस गैस का हो गया। भाई इस मेटल का काम है इलेक्ट्रॉन का लेन देन करना, अगर ये इनर्ट है तो उस गैस के साथ रिएक्ट भी नहीं करेगा, केवल इलेक्ट्रॉन को पास होने देगा, तो बन गया ना गैस का इलेक्ट्रोड। हेलो हेलो हेलो,
हाँ सर।
Yes sir.
अच्छा, लेकिन अब जितनी गैस ज्यादा पास करोगे उतना ज्यादा चिपकेगी, उतना ज्यादा इस मेटल इस, इस उस गैस का कंसंट्रेशन यहाँ बढ़ जाएगा, तो लेन देन करने की कैपेसिटी बढ़ जाएगी। इसलिए वो मैंने स्टैंडर्ड स्थिति में फिक्स कर दिया। मैंने कहा अगर तू गैस का इलेक्ट्रोड बना रहा है तो क्या कर, प्रेशर भी फिक्स कर। कितना फिक्स कर? 1 बार। हेलो हेलो हेलो,
yes Sir.
Yes sir.
अच्छा, तो फिलहाल मैं गैस कौन सी पास कर रहा हूँ मेरे भाई? Hydrogen gas. हाइड्रोजन गैस किस पे पास कर रहा हूँ मैं? प्लैटिनम पे। प्लैटिनम कैसा मेटल है? मेटल तो है सर, प्लैटिनम इनर्ट होता है। आप लोग डी ब्लॉक पढ़ चुके हैं, फिर भी शायद अगर ये बात नहीं लिखी है अपन ने तो ये जान लीजिए, प्लैटिनम एक इनर्ट मेटल है बेटा, वो रिएक्शन नहीं करता। ठीक है, तो सर अगर इनर्ट मेटल है तो वो केवल अपना प्लेटफॉर्म देगा ताकि लोग लेन देन कर पाए इलेक्ट्रॉन्स का, वो केमिकली पार्टिसिपेट नहीं करेगा। अच्छा, तो कायदे से ही हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड बन गया, इसको कनेक्टिंग वायर से जोड़ दो, अब ये तैयार है किसी से भी जुड़ने के लिए, और इसको हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल इसका जीरो मानेंगे। कौन सा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जीरो मानेंगे? अरे यार हाइड्रोजन गैस यहाँ एब्जॉर्ब हुई, पानी में मैंने एच प्लस आयन डाल दिए, वो एच प्लस आयन भी 1 मोलर रखे, तो तुम मुझे बताओ क्या अभी भी एक इक्विलिब्रियम H2 और H plus के बीच में नहीं होगा? होगा। होगा तो हम कौन से पोटेंशियल को इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मानेंगे? रिडक्शन पोटेंशियल को। रिडक्शन मतलब सर H, ये देखो अच्छा यहाँ लिखा तो हुआ, मैं क्या मेहनत कर रहा हूँ, H plus ions electron gain करेंगे और H2 gas बनाएँगे, प्लस वन से जीरो मतलब रिडक्शन हुआ। हेलो
Yes sir.
हेलो, हेलो,
Yes sir.
ये फोटो बनाए, अच्छा पहले फोटो बना, पहले सुन लो, बनाओ नहीं। अ, ये रिएक्शन हो गया। अब हम अकॉर्डिंग टू आईयूपीएसी हम मान क्या रहे हैं? According to IUPAC, according to IUPAC हम मान रहे हैं ई not H plus से एच टू होना, आज से हम इसको क्या मानेंगे? क्या मानेंगे? जीरो। ये है नहीं जीरो, ये है नहीं जीरो, हम इसे असाइन जीरो कर रहे हैं कि हम बाकियों का निकाल पाए इसके रिस्पेक्ट में। हेलो,
Yes sir.
सब लोगों को हाँ बोलना पड़ेगा पहले, मैं बता रहा हूँ कैसे लिखना है, पहले समझ में आता है इतनी बात। हेलो,
Yes sir.
जी
चलो चलो अब बच्चों थोड़ा सा ये अभी मैं आपको बाद में लिखवा दूँगा, अभी सिर्फ पहले बात सुन लीजिए, अब इंग्लिश है पूरी मेरे पास।
हाँ सर।
आ, अब एक चीज़ मुझे और बतानी है, यहाँ पे मैं थोड़ी सी जो इंग्लिश लिखवा चुका हूँ पहले मैं उसको समझाऊँ। मैं यहाँ पे ये लिखवाया हूँ कि the standard hydrogen electrode consist of platinum electrode, electrode आ गया प्लैटिनम का, कोटेड विद प्लैटिनम ब्लैक क्यों है? क्योंकि बेटा कभी भी किसी मेटल में उसी को अगर पोत दो ना तो सरफेस एरिया बढ़ जाता है। सरफेस एरिया कैसे बढ़ जाता है? अरे आप मान लो ये कोई सरफेस है, मैंने, अ, कहो यहाँ पे एक बॉल, दो बॉल, तीन बॉल आ रही है। अब मान लो इसी सरफेस में मैंने थोड़ा सा इसी प्लैटिनम को पोत दिया, तो आपको नहीं लग रहा थोड़ा सा सरफेस भाई एक बॉल, दो बॉल, तीन बॉल, चार बॉल, मेरी बात समझ रहे हो? हेलो हेलो,
सर।
ये हालाँकि सरफेस केमिस्ट्री में लिखवाऊँगा अभी, अ, वहाँ पे एड्सॉर्प्शन, अ, सिलेबस में है, पर एक्चुअली ये जो इंग्लिश में लिखा हमने कि it is coated with platinum black, वो प्लैटिनम ब्लैक से कोट इसलिए किया ताकि एड्सॉर्प्शन और ज़्यादा हो सकेगा इसका। हेलो हेलो,
जी सर।
इसी इलेक्ट्रोड को उसी एसिडिक सोल्यूशन में ताकि एच प्लस आयन हो डिप किया और प्योर हाइड्रोजन गैस बबल की, वहाँ पास की। फिर नीचे लिख दिया है कि भैया सब यूनिटी होना चाहिए, प्रेशर प्रेशर भी यूनिटी होना चाहिए, कंसंट्रेशन भी वन होना चाहिए। हेलो, इतना लिख चुके हो सब लोग?
Yes sir.
चलो नेक्स्ट लाइन से इंग्लिश लिख लेंगे बेटा, फिर अपन फोटो बनाने के लिए तैयार हैं। इंग्लिश लिखेंगे, लिखेंगे according to convention comma a half cell called standard hydrogen electrode represented by, अब ये रिप्रेजेंटेशन पहले सुन लो। अब बेटा इस सेल को रिप्रेजेंट पता है कैसे कर रहे हैं हम? वैसे तो हम केवल इतना लिख सकते थे, क्या हाइड्रोजन गैस क्या हो रहा है, H plus में कन्वर्ट हो रहा है, hello, and vice versa, hello.
Yes sir.
लेकिन कभी भी कोई गैस को इलेक्ट्रोड बनाना है तो किसी इनर्ट मेटल में पास करना पड़ेगा, तो तरीका होता है उस इनर्ट मेटल को ऐसे लिख दो, तो platinum solid slash H two gas converted into तो स्लैश एच प्लस एक्वस, है ना। तो is represented as by this comma is assigned a zero potential at all temperatures corresponding to the reaction. ये अब पहले आप ये इंग्लिश लिख लो, इसको मैं एक बार फिर से हिंदी में समझा दे रहा हूं आपको कि हम जो भी हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड ले रहे हैं उसका रिड्यूस होने के पोटेंशियल को हम असाइन कर रहे हैं जीरो। और रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या होता है कभी भी किसी गैस के इलेक्ट्रोड को कि जो भी एच टू गैस से अगर एच प्लस में कन्वर्ट हो रहा है, एच प्लस से एच टू में हो रहा है, जो भी हो रहा हो, कभी भी आप जो गैस को लिखोगे उस गैस के पहले आप ऐसे प्लैटिनम सॉलिड जरूर करके लिखना। और इनफैक्ट, अ, चलो ये रिप्रेजेंटेशन, अ, लिखना मत बेटा, ये रिप्रेजेंटेशन, अ, थोड़ा सा इसमें आप कॉमा लगा देना या तो, या चलो एनसीईआरटी ने लिखा, लिख ही लो, ऐसे लिख लो, कोई बात नहीं, लिख लो, फिर मैं रिप्रेजेंटेशन अलग से और कराऊंगा आपको। इसको लिख लो बेटा, लिखो तो हाँ बोलो।